पटना में विपक्षी दलों की बैठक में शामिल होने के लिए कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष मलिक अरजुन खडगे शुक्रवार को पटना पहुचे एरपोर्ट से सदाकत आसरम इस्तित पार्टी मुख्याले पहुचकर कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष मलिक अरजुन खडगे ने पार्टी के कारेकरताओं और पदाधिकारियों को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कहा कि यह कॉंग्रेस ऑफिस काफी महत्व रखता है इस कॉंग्रेस का रियाले से जो भी नेता निकला है वो देश की अजादी के लिए लड़ा है हमें गर्व है कि देश के पहले राष्टपती डॉक्टर राजंदर पर साथ इसी धरती से निकले थे खर्गे ने कहा कि अगर हम बिहार जीत गए तो पूरे भारत में हम जीत जाएंगे जो कोई नेता निकला वो देश के अजादी के लिए लड़ा और हमें खुशी है गर्व है कि द्वाबु राजंदर परसाथ जी इस देश के प्रतर्म रस्टपती बने वो इसी जगे से बने और यहां के लड़ाई से बने तो आज ऐसे पवित्र जगे पे हम आये हैं और समय की ख़मी होने के कारण ज्यादा बात भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि हम आन पार्टी की मीटिंग में हमको जाना है तो मैं दोस्तों आपको एकी कहते बात कहना चाहता हूँ सम सारे विपक्ष पार्टी के लोग हम एक होना और मिलके आने वाले 224 में लड़ना और इसलिए राउन गांदीजी ने पहला कदम उड़ाए और उन्होंने हमको कहा और हम राउन गांदीजी ने मिलके हमने यह सोचा हर एक पार्टी के मेंटा को बुला बुला कर बात करेंगे और आगे सभी मिलके कदम उजाएंगे तो उसी नियत से यहां पर आज हम पटना में मीटिंग कर रहे हैं और आप लोगों के साथ मिलने का और आपका अशिरवाद लेने का भी यह वक्त हमको मिला है इसलिए मैं इतना ही कहूंगा हमारे पार्टी के जो उसूल है और हमारे पार्टी के जो आइडलाजी है इसी को बिहार कभी नहीं छोड़ सकता और बिहार अगर हम जीत गए तो सारे हिंदुस्तान में हम जीत जाएंगे इसलिए मैं आपसे अपील करता हूँ कि आप सब मिलके कांगरेस पार्टी को जिताइए मिल जुलके काम करें चाहे कुछ भी छोटे मोटे कुछ आपके तास मतवेद भी हो उस मतवेद को निकाल दो देश के लिए समीदान बचाने के लिए दिमाकरसी बचाने के लिए यह काम है और आपके हकुक को बचाने के लिए आपको लगना हूँ सब को एक करना होगा इसी लिए जो रावु घामीजी ने कोशिश की और कोशिश कर रहे हैं उसको हम आगे लेके जाना है इतना कहिते हुए मेरे चांग शब्द को समान करता हूँ जय हूँ